Hello friends, Kiran the knitter पे आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ बहुत ही सुंदर डिज़ाइन। तो फ्रेंड्स, इसके लिए लिए है मैंने ये 19 फंदे। ये जो पैटर्न है ये सिक्स सिक्स के मल्टीपल पे चलता है। आप सिक्स सिक्स के मल्टीपल करें प्लस वन करें तो आपका जो पैटर्न है आपके प्रोजेक्ट पे सेटल हो जाएगा। तो मैंने इसमें दस नंबर की सिलाइयाँ यूज़ की हैं। तो यहाँ पे छोटा सा मैंने एक सीधी सिलाई का ये बॉर्डर सा डाला है फंदे डाल के मैं अपने पैटर्न को बेस देने के लिए। तो आप सीधी साइड से जब आफ्टर बॉर्डर वगैरह इसमें पैटर्न शुरू करेंगे तो कैसे करेंगे, ये आपका रहेगा एस स्टिच। इसको आप बुन के उतारें चाहे आप इसको ऐसे स्लिप कर सकते हैं। तो उसके बाद फ्रेंड्स आपके पांच फंदे जो हैं वो ऐसे बुने जाएंगे दो बार धागा लपेट के, एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। पांच फंदे आप दो बार धागा लपेट के बुनेंगे, एक फंदा बीच में आप बुनेंगे सीधा। फिर आप पांच फंदे धागा लपेटते हुए बुनेंगे दो बार, एक, दो, तीन, चार और ये पाँच, और एक फंदा बुनेंगे बीच में सीधा। फिर से ऐसे करेंगे, एक, दो बार धागा लपेटते हुए आपको बुनना है ये पांच फंदे, एक, दो, तीन, चार और ये पाँच, और लास्ट का आपका एस स्टिच रहेगा, इसको आप सीधा बुन लीजिए। तो फ्रेंड्स हमने इसमें रो वन जो है वो कंप्लीट कर ली है। उल्टी साइड में हम इसकी दूसरी सिलाई है। तो फ्रेंड्स ये आपका एस स्टिच है, इसको बुन के उतारिए जैसे आपकी इच्छा हो। तो मैं यहाँ पे बुन लेती हूँ। अब ये आपके फंदे हैं डबल, यानी कि दो बार धागा लपेटे हुए, तो इसको आप पहले ऐसे सीधे कर लेंगे पांच फंदों को, देखिए ऐसे। उसके बाद इधर वाली नीडल पे लेके पांचों फंदों को ऐसे बुनेंगे एक बार उल्टा धागा ऐसे चढ़ाएंगे इसके ऊपर, लपेटेंगे सिलाई पे, फिर ही उन फिर उन फंदों को एक बार और बुनेंगे, फिर से धागा लपेटेंगे और फिर से एक बार और बुनेंगे।
अब पांच फंदों के फ्रेंड्स आपके पास फिर से पांच फंदे बन चुके हैं। देखिए एक, दो, तीन, चार और ये पांच। अब ये फंदे हम छोड़ देंगे। तो जो आपके धागा लपेटे हुए फंदे आपको ऐसे ही बुनने हैं। तो यहाँ पे आपका जो बुना हुआ फंदा है वो आप ऐसे उल्टा बुन लेंगे सिंपल, और ये फिर से आपके पास वैसे फंदे हैं, इनको आप खोलेंगे, देखिए ऐसे, और इधर वाली नीडल पे लेंगे, एक बार बुनेंगे उल्टा, लूज़ रखेंगे, धागा घुमाएंगे, दूसरी बार बुनेंगे उल्टा, धागा घुमाएंगे, तीसरी बार बुनेंगे उल्टा। देखिए ऐसे पांच फंदों के फिर से पांच फंदे बन जाएंगे। और यहाँ पे एक फंदा आपका बुना हुआ उल्टा बुना जाएगा। फिर से ये पांच फंदे वैसे ही हैं, इनको खोल लेंगे, इधर वाली नीडल पे लेंगे, देखिए ऐसे पांचों फंदों को इधर ले आएंगे और यहाँ पे देखिए एक बार धागा घुमाएंगे, फिर पांचों फंदों को दूसरी बार बुनेंगे, फिर धागा घुमाएंगे, फिर हम तीसरी बार बुनेंगे। उसके बाद आपके पास एक फंदा है, इसको आप उल्टा बुन लीजिए। तो सेकंड रो फ्रेंड्स इसमें ख़त्म होती है। देखिए फ्रेंड्स, दो सिलाइयों के बाद आपका पैटर्न ये ऐसा दिखेगा। तो चलिए अब इसकी तीसरी सिलाई डालते हैं। तीसरी सिलाई में क्या करेंगे, ये आपका स्टिच है तो मैं इसको बुन के ही लेती हूँ मैक्सिमम टाइम। एक ये स्टिच बुन लिया, फिर हम बुनेंगे, देखिए एक, दो और तीन फंदे, तीन फंदे हम बुन लेंगे स्टिच बुनने के बाद। अब देखिए फ्रेंड्स, पांच फंदों में से ये दो फंदे ये हैं और एक फंदा हमारा बीच का है और दो फंदे इधर के, ये देखिए ये वाले, इन पांच फंदों पे हमारा अब पैटर्न आएगा वही वाला जिसमें हमने धागा घुमाया था। देखिए फिर से करेंगे वैसे ही, पांच फंदे बुनेंगे, दो बार धागा घुमाते हुए, एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। देखिए ऐसे पांच बार बुन लिया। अब ये तीन फंदे रह गए, बीच का फंदा आपका देखिए ये वाला सीधा बुना जाएगा, एक फंदा, फिर से ये दो फंदे हैं और ये दो फंदे इधर से आ जाएंगे, तो आपका फिर से एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। देखिए ऐसे पैटर्न की जगह चेंज होगी, पहले यहाँ था पैटर्न, अब बीच में आएगा। तो बाकी के चार फंदे जो हैं वो आप सीधे बुन के कंप्लीट करेंगे। तो इसी के साथ फ्रेंड्स आपकी रो नंबर थर्ड इसमें कंप्लीट होती है।
उल्टी साइड में हम चौथी सिलाई है इसकी, तो यहाँ पे फ्रेंड्स बुने हुए फंदे आप वैसे बुन लेंगे, एक, दो, तीन और ये चार, चार फंदे ये आपके उल्टे आगे। अब फिर से वही फंदे हैं आपके पास, दो बार धागा घुमाए हुए, इनको खोलेंगे, इनको वही प्रोसेस करेंगे जैसे हमने पिछली सिलाई में किया था। देखिए ऐसे जैसे हमने पहले किया था रॉन्ग साइड, पांचों फंदों को लेंगे, एक बार उल्टा बुनेंगे, धागा सिलाई पर से घुमाएंगे, पांचों फंदों को फिर दूसरी बार बुनेंगे उल्टा, धागा सिलाई पर से घुमाएंगे और यहाँ पे तीसरी बार उल्टा यहाँ बुन देंगे। देखिए ऐसे एक ये उल्टा फंदा बीच में हमने रखा हुआ है, इसको उल्टा बुन देंगे, फिर से धागा घुमाए हुए फंदे हैं, इनको वैसे ही बुनेंगे, खोल लेंगे पहले सारे फंदों को, पांचों को, और इधर वाली नीडल पे ला के देखिए एक बार बुनेंगे, धागा घुमाएंगे सिलाई पर से, दो बार बुनेंगे, फिर से धागा घुमाएंगे और तीसरी बार बुनेंगे, और इनको थोड़ा सा लूज़ रखेंगे। तो बाकी के चार फंदे हैं जो हमने बुने हैं उधर से, तो इधर से हम उल्टे बुनते हुए कंप्लीट करेंगे। तो फ्रेंड्स इसमें चौथी सिलाई जो है ये हमारी कंप्लीट होती है। देखिए फ्रेंड्स पैटर्न आना स्टार्ट हो गया है। ये सिर्फ चार सिलाइयों का ही पैटर्न है जो मैंने रो वन से रो फोर यानी कि चार सिलाइयाँ आपको बुन के बताई हैं, वो आगे आगे आप डालते जाओगे, रिपीट करते जाओगे तो आपका ऐसा ऐसा पैटर्न आता जाएगा। अब फिर से आपको रो वन डालनी है, तो थोड़ी सी मैं आपको बताऊंगी, ज़्यादा नहीं बताऊंगी। देखिए कैसे किया था हमने रो वन में, एक फंदा हम सीधा बुनेंगे, पांच फंदे हम, एक, दो, तीन, चार और ये पाँच, पाँच फंदे हम धागा घुमा के बुनेंगे, एक फंदा हम सीधा बुनेंगे, फिर हम पांच फंदे धागा घुमाते हुए बुनेंगे। तो आपका फ्रेंड्स जो पैटर्न है ये इधर इधर ऐसे ऐसे चलता जाएगा। तो अब जैसे एक फंदा सीधा बुन लिया, पांच फंदे फिर से हम धागा घुमाते हुए बुनेंगे, एक, दो, तीन, चार और ये पाँच, ऐसे हम बुनते जाएंगे। एक फंदा हम सीधा बुन लेंगे। तो फ्रेंड्स आगे आपका ये पैटर्न ऐसे ही देखिए अब ये भी दिखने लग गया है, ऐसे आएगा, यहाँ आएगा, फिर ये अब इसकी बार यहाँ आएगा इसके ऊपर, तो ऐसे आगे आपका पैटर्न चलता जाएगा। तो फ्रेंड्स ये जो पैटर्न है ये वूल थोड़ी ज़्यादा लेता है, यानी कि जैसे आपकी जो स्वेटर में वूल लगने वाली हो तो उससे थोड़ी सी ज़्यादा वूल लाइए आप। और बुनने के बाद ये थोड़ा सा सुकड़ जाता है, हल्का सा, ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता है। आप देख रहे हो यहाँ पे मेरे पास बॉर्डर भी है, हल्का सा ऐसे ये थोड़ा सा सुकड़ता है क्योंकि ये फंदे जैसे इकट्ठे बुन बुने जा रहे हैं तो ये हल्का हल्का सुकड़ जाता है। उसी हिसाब से आप बनाइएगा, उसी हिसाब से वूल लीजिएगा, तो आप अपने किसी भी प्रोजेक्ट पे इसको बुनिए, बहुत सुंदर बन के आएगा। और please subscribe, like and share. Thank you.